Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with Ashok. Friends, आज हम BANK PROMOTION EXAM में एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है BANKER'S DUTY। तो जो हम बैंकर्स लोग होते हैं इनकी कुछ सर्टन ड्यूटीज होती हैं और हमारे कुछ सर्टन अधिकार भी होते हैं। तो राइट्स के बारे में हम अगले लेक्चर में देखेंगे कि बैंकर के क्या-क्या अधिकार होते हैं। इसमें हम देखेंगे फ्रेंड्स कि बैंकर्स की ड्यूटी क्या होती है और उन ड्यूटीज में फ्रेंड्स जो है सबसे मेन ड्यूटी होती है maintaining of secrecy. Okay, bankers duty to maintain secrecy होती है सबसे मेन ड्यूटी हमारी। इसका क्या मतलब है कि मतलब जो कस्टमर है उसकी इंफॉर्मेशन को हम किसी दूसरे को बता नहीं सकते, किसी दूसरे के साथ शेयर नहीं कर सकते हैं। उसकी कस्टमर की जो सिक्रेसी है उसको हमें मेंटेन करना होता है। अब एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं तो आपको इस लेक्चर का मतलब समझ में आ जाएगा। जैसे मान लीजिए हस्बैंड हैं, उन्होंने अपना अकाउंट खोल रखा है ब्रांच में आपके, और वाइफ है, उन्होंने अपना अकाउंट खोल रखा है आपकी ब्रांच में। अब हस्बैंड आता है और आपसे कहता है कि आप मुझे मेरी वाइफ के अकाउंट का स्टेटमेंट दे दीजिए। आपने सोचा कि कोई बात नहीं, हस्बैंड और वाइफ हैं, अकाउंट का स्टेटमेंट दे दिया। पर यहाँ पर आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। क्यों? क्योंकि, अ, अगर वाइफ चाहे तो जा करके कोर्ट में केस कर सकती है, और अगर उसने ये केस कर दिया कि आपने मेरी मतलब जो है कंसेंट के बगैर, मेरी इच्छा के बगैर, मेरे राजीनामे के बगैर मेरे हस्बैंड के साथ आपने मेरा डेटा क्यों शेयर किया, तो आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। ये बात अगर आप एज ए बैंकर पहले से जानते हैं तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं जानते हैं तो ये बात याद रखिएगा कि मतलब सिक्रेसी इतनी मेंटेन करनी होती है कि हस्बैंड को वाइफ का डेटा और वाइफ को हस्बैंड का डेटा नहीं शेयर किया जा सकता है बैंक में। क्लियर हो गई बात ये? ठीक है फ्रेंड, तो याद रखिएगा कई बार क्या होता है डिवोर्स वगैरह के केसेस में खास करके ये बात आती है कि हस्बैंड वाइफ के, अ, मतलब अकाउंट को खंगालना चाहता है या वाइफ हस्बैंड के अकाउंट को खंगालना चाहती है, तो उस केस में बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, जिसका अकाउंट है उसको तो उसका डेटा दिया जा सकता है, दूसरे व्यक्ति को डेटा नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि हमें मेंटेन करनी होती है सिक्रेसी। ओके, तो I hope ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट रहा होगा और पूछा भी जाता है एग्जाम में। ये क्वेश्चन जो मैंने आपको आपसे अभी बताया वो पूछा भी बहुत जाता है। तो चलिए देखते हैं BANKER'S DUTY to maintain secrecy की अगर बात करें तो ये किसी एक्ट में नहीं लिखा हुआ है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा। It is an as per implied contract between bank and customer. Okay, bank और कस्टमर के बीच में एक ऑटोमेटिक जो है, ऐसे इंप्लाइड मतलब ऑटोमेटिक है समझ लीजिए, एक इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट है कि हम जो है, अ, not to disclose the affair of customer or details of account. Okay, तो मतलब ये बैंक के और कस्टमर के बीच में एक ऑटोमेटिक कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। जैसे ही वो खाता हमारे साथ खोलता है, हमारे और उसके बीच में एक इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। ऑटोमेटिक सी बात है कि हम उसके अफेयर्स को, उसकी, उसके जो अकाउंट की डिटेल्स हैं, खाते में कितना पैसा आया, कितना गया, क्या नाम है, क्या एड्रेस है, ये सारी जानकारी उसके जो अकाउंट की डिटेल्स हैं उसको किसी के साथ में शेयर नहीं करना होता है, not to disclose, हमें किसी के साथ शेयर नहीं करना होता है। Bankers are bound to this duty even after closure of account or death of customer. अब नोटिस करिए यहाँ पर कि आपके साथ खाता किसी मतलब कस्टमर ने खोला और दो साल बाद, तीन साल बाद उसने खाते को बंद कर दिया, तो क्या अब आप उसकी डिटेल्स दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं? तो नहीं कर सकते हैं फ्रेंड्स। हमारी ये ड्यूटी है कि हम उस कस्टमर का डिटेल जो है, भले ही उसने हमारे साथ अकाउंट क्लोज कर लिया है, इसका ये मतलब नहीं है कि हम जो है उसकी जो डिटेल है उसको शेयर कर देंगे। तो हमें, या कस्टमर की डेथ हो गई है, अब जब डेथ हो गई तो कस्टमर संसार में रहा ही नहीं, तो क्या उसकी डिटेल हम शेयर कर सकते हैं? तो उसकी डिटेल भी हम शेयर नहीं कर सकते। मतलब सिक्रेसी इस लेवल की होती है कि कस्टमर दुनिया में है या नहीं है, ठीक है, और उसका अकाउंट क्लोज हो जाए, हमारे साथ उसकी रिलेशनशिप टर्मिनेट हो जाए, उसके बावजूद भी जो है हम उसकी डिटेल्स को शेयर नहीं कर सकते हैं। क्लियर हो गई बात फ्रेंड? तो जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि पहली बात तो यही कि बैंकर्स की ड्यूटी सिक्रेसी मेंटेन करने की होती है, तो क्या हम कस्टमर के डिटेल को दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं? तो नहीं कर सकते हैं। क्या कस्टमर ने अकाउंट हमारे साथ क्लोज कर लिया, आज से पाँच साल पहले क्लोज किया, हम उसकी डिटेल अब शेयर कर सकते हैं? नहीं कर सकते। कस्टमर की डेथ हो चुकी है, क्या हम उसकी डिटेल शेयर कर सकते हैं? तो बैंकर्स उसकी डिटेल शेयर नहीं कर सकते हैं। अब कुछ विशेष केसेस होते हैं जब हमें अकाउंट की डिटेल को शेयर करना पड़ता है, मतलब हमेशा हम ये चीज़ मेंटेन नहीं कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आपसे पुलिस डिपार्टमेंट मांग ले, है ना, या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज मांग लें, तो उस केस में हमें देना पड़ता है। तो हम बात करेंगे कि कौन-कौन से केसेस में कस्टमर की डिटेल हमको शेयर करनी पड़ती है। पहला, if detail are needed by law, मतलब कानून के द्वारा अगर जो है डिटेल ज़रूरत है तो उस केस में हम डिटेल को शेयर करते हैं। जैसे फेमा एक्ट के तहत कोई इंक्वायरी है किसी पर्सन के ऊपर लगी हुई है और फेमा ऑफिशियल्स हमसे डेटा मांगते हैं तो हमें देना होगा। या कोर्ट में कोई लीगल प्रोसीडिंग चल रही है, कोई केस चल रहा है और वहाँ पर अकाउंट की डिटेल मांगी गई है तो वहाँ पर भी हम प्रोवाइड करेंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में if it is needed to protect bankers interest, जो हम लोग हैं हमारे इंटरेस्ट को जो है सेव करने के लिए अगर ज़रूरत पड़ती है तो भी हम कस्टमर की डिटेल शेयर करते हैं। देखिए कैसा एग्जांपल देख लीजिए, needed the detail of guarantor to recover dues, मतलब कहने का ये हुआ कि हमें जो, जो लोन है उसमें कौन गारंटर है उसके बारे में अगर जानकारी नहीं मिल पाएगी तो हम अपने जो ड्यूज हैं उसको रिकवर कैसे करेंगे। ओके, तो इसलिए ऐसे केसेस में हम जो है बैंक के, मतलब कस्टमर की डिटेल को शेयर कर सकते हैं। उसके बाद में needed detail by bank lawyer to file suit, है ना, बैंक के जो लॉयर हैं, बैंक के जो वकील हैं, उनको सूट फाइल करना है तो उस केस में हमें कस्टमर की जो डिटेल है उसको शेयर करना पड़ेगा। यहाँ पर हमारी ये एक तरीके से मजबूरी है, है ना। तो अगर कानून के द्वारा जो है मांगा गया है डेटा तो हमें देना पड़ेगा। अगर बैंकर्स के इंटरेस्ट को हमें अपना, अपने आप को बचाना है, बैंकर्स इंटरेस्ट का मतलब यही हुआ ना कि हमें लोन रिकवरी करवानी है, सूट फाइल करना है या केस दर्ज करना है, उन केसेस में देखिए हम वकील वगैरह के साथ में डेटा शेयर कर रहे हैं, लेकिन वो हमारी ऑब्लिगेशन, हमारी ज़रूरत पड़ जा रही है एक तरीके से ना।
With expressed or implied consent of customer, customer की अगर कंसेंट मिले, चाहे वो एक्सप्रेस्ड हो या इम्प्लाइड हो, इम्प्लाइड में हम खुद ही समझ लेते हैं और एक्सप्रेस में वो रिटर्न तौर पर देता है, उस केस में भी हम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। जैसे providing information to guarantor about loan, जैसे कोई गारंटर है, मान लीजिए किसी लोन का गारंटर आता है आपके पास में और बोलता है कि मुझे जो लोन है जिसका मैं गारंटर हूँ उसके बारे में जानकारी दे दीजिए, तो हम उसे जानकारी दे देते हैं, बशर्ते कि वो लिख करके दे दे कि उसे जानकारी चाहिए। Providing information to staff for marketing purpose, अब जो हमारे स्टाफ मेंबर होते हैं, हो सकता है आप जिस ब्रांच में काम करते हो वहाँ पर कोई मार्केटिंग का स्टाफ भेजा जाए या किसी को मार्केटिंग पर्पज़ के लिए अगर कस्टमर के डेटा की ज़रूरत है तो उसके साथ भी डेटा शेयर किया जा सकता है, कोई ऐतराज़ नहीं होना चाहिए। यहाँ पर नोट कीजिएगा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई थी, sharing information of husband or wife's account, husband के अकाउंट की या वाइफ के अकाउंट का डेटा जानकारी को शेयर करना, हस्बैंड के अकाउंट का डेटा वाइफ के साथ और वाइफ के अकाउंट का डेटा हस्बैंड के साथ can not be taken as implied consent. ध्यान रखिएगा, इसको ऑटोमेटिक कंसेंट मत मान लीजिएगा कि नहीं ऐसा, मतलब हम ये नहीं सोचेंगे कि हस्बैंड का डेटा वाइफ के साथ शेयर कर सकते हैं, वाइफ का डेटा हस्बैंड के साथ शेयर कर सकते हैं, ऐसा हमें लगता है, लेकिन इंप्लाइड कंसेंट है नहीं। यानी जब तक रिटर्न में रिक्वेस्ट आपको ना मिले, हस्बैंड रिटर्न में मतलब जो है जिसका अकाउंट है उससे रिटर्न में रिक्वेस्ट चाहिए। मान लीजिए हस्बैंड आपके पास अप्रोच करता है कि मुझे मेरी वाइफ के अकाउंट का डिटेल चाहिए, तो आपको वाइफ से रिटर्न कंसेंट चाहिए होगी, लिख करके वाइफ दे दे कि आप डेटा शेयर कर दीजिए, तभी आप बच सकते हैं। अदरवाइज अगर आप हस्बैंड के साथ डेटा शेयर कर देंगे तो आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर। उसके बाद में अगर जैसे पुलिस स्टेशन के इंचार्ज वगैरह हैं, दरोगा वगैरह जो होते हैं, अगर वो डेटा मांगते हैं उनके साथ शेयर कर सकते हैं। इनकम टैक्स अथॉरिटी अगर डेटा हमसे मांगती है कि आप जो है कस्टमर का डेटा दीजिए, या आरबीआई हमसे डेटा माँगता है, तो उस केस में हम मना नहीं कर सकते, हमें डेटा शेयर करना होता है। तो ये छोटा सा ही टॉपिक था फ्रेंड्स, हमने इसमें समझ लिया कि बैंकर की ड्यूटी होती है सिक्रेसी को मेन मेंटेन करने की, यानी कि कस्टमर का डेटा हम जो है किसी के साथ शेयर नहीं करते हैं, कस्टमर के अफेयर को, कस्टमर के डिटेल को, अकाउंट डिटेल को हम किसी के साथ शेयर नहीं करते हैं, चाहे उसका अकाउंट हमारे साथ क्लोज हो गया हो, चाहे कस्टमर की डेथ हो गई हो, उस केस में भी हम डिटेल को शेयर नहीं करते हैं। डिटेल कब शेयर कर सकते हैं? जब कानून के द्वारा इसकी डिमांड की जाए, मतलब जो है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज आपसे मांगे, या बैंक को अपना खुद का इंटरेस्ट जो है बचाना है, मतलब लोन की रिकवरी वगैरह करवाना है, या फिर रिटर्न कंसेंट, कस्टमर जो है अपने लिखित कंसेंट दे दे, तो उस केस में भी हम डेटा शेयर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और हस्बैंड का डेटा वाइफ के साथ और वाइफ का डेटा हस्बैंड के साथ भी शेयर नहीं किया जा सकता है जब तक कि जिसका अकाउंट है वो लिखित लिखित में या रिटर्न में आपको ना दे दे। उसके बाद में अगर पुलिस स्टेशन के इंचार्ज आपसे डेटा माँगता है उसको आप शेयर कर सकते हैं। इनकम टैक्स अथॉरिटीज आपसे कोई डेटा मांगती हैं कस्टमर का, उसको आप शेयर कर सकते हैं। अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपसे डेटा माँगता है किसी कस्टमर का, तो वो आप शेयर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यही था फ्रेंड जो है BANKER'S DUTY। Okay, thank you so much.